भगवान शिव के इस मंदिर में दर्शन के लिए दूर दूर से आते हैं श्रद्धालू लेकिन नहीं करते पूजा जाने विजह भारत में ऐसे कई मंदिर है जो अपनी विशेशताओं रहस्य स्थापत्ते कला के कारण पूरे विश्व में प्रसिद्ध है दौट ऐसा ही एक मंदिर उतराखंड की राजदानी देहरदून से लगभग 70 किलोमीटर दूर थल कस्बे से 6 किलोमीटर की दूरी पर सभाबलतिर गाउं में स्थित है भगवान शिव का यह मंदिर अपनी अनोखी विशेशता के कारण जाना जाता है वैसे महादेव का यह मंदिर अभिशत शिवाले के नाम से जाना जाता है इस मंदिर की आसियत है कि यहाँ पर भगवान की पूजा नहीं होती है फोरानिक मायताओं के अनसार ये अद्भुत मंदिर एक दिन में बन कर तैयार हो गया था कहा जाता है कि पुराने समय में इस जगैक का राज कतियोरी नाम के शासक के हाथ में था तब इस शासक ने अपने एक कारीगर से मात्र एक दिन में इस मंदर को तयार करवाया था इतना ही नहीं इस मंदर को तयार करने वाला कारीगर एक हाथ वाला था इसके निर्मांड का जिक्र कई पुराने ग्रंत और अभिलेखों में मिलता है बताया जाता है कि इस इस्थान के शासर कत्यूरी को स्थापते कला से बहुत प्रेम था, वह स्थापते कला में अन्य लोगों से आगे रहने का हमेशा प्रयास करता था, इसलिए उसने एक ऐसे मंदिर का निर्मान करने का सोचा जो अपने आप में अद्भुत हो। उसका यह सपना पूरा करने के लिए एक कारीगर तयार हुआ, जो मात्र एक हाथ का था, यह कारीगर पहले मूर्तिया बनाया करता था जिस कारण उसका हाथ खराब हो गया था, कहा दाता है कि इस कारीगर ने मात्र एक रात में ही चट्टान से यह मंदिर बना दिया, इस मंदि झाल झाल